और टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में कांस्य पदक जीतने वाले प्रदेश के गौरव विवेक सागर पर सरकार मेहरबान है। विवेक सागर चांदौन गांव में एक छोटे से मकान पर रहते हैं। विवेक की जीत के बाद अब उनकी ही नहीं, उनके गांव की भी किस्मत चमकने लगी है। विवेक के गांव आने से पहले ही उनके मोहल्ले की सड़क पक्की हो जाएगी, साथ ही गांव में स्ट्रीट लाइट भी लगेगी। सीमेंट की सड़क बनाने का काम भी शुरू हो चुका है। विधायक विजयपाल ने विधायक निधि से सीमेंट सड़क बनाने की घोषणा की थी, अब काम भी शुरू हो गया है।
इटारसी के चांदौन ग्राम में हूँ। ये वो सड़क है, रास्ते हैं जिससे होकर विवेक सागर ने अपनी ओलंपिक तक की यात्राएं जो है पूरी करी है। भारतीय हॉकी टीम में जो है पदक दिलवाने वाले विवेक सागर चांदौन गांव से हैं और ये उनका छोटा सा घर है। इसी घर में जो है विवेक सागर रहते हैं। घर में पापा शिक्षक हैं, माता माता जो है काफ़ी जो है हाउसवाइफ हैं और छोटा सा परिवार है। मैं उनके ब्रदर हैं मेरे साथ, उनसे मैं बात करता हूँ। आ, कैसा रहा विवेक का, शुरू से दिलचस्पी थी हॉकी में?
जी, बिल्कुल, उसको बचपन से हॉकी में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। पढ़ाई वगैरह में इतना दिलचस्पी नहीं थी जितना हॉकी में थी और पापा का ये था कि वो पढ़ाई करे। तो ऑफ़ कोर्स कप सपोर्ट पापा की तरफ से कभी नहीं रहा। अ, घर में मम्मी रहती थी और सिस्टर्स थी, मैं भी बाहर पढ़ाई करता था। तो उनका ही सपोर्ट रहा, उसको हमेशा सपोर्ट करते थे, खेलने जाता था तभी तो उसको जैसे भी करके पापा की नज़रों से बचा के रखते थे। तो प्रॉब्लम्स आई, सपोर्ट घर का अ, कुछ लोगों का था, कुछ का नहीं, पर जब वो आगे निकला, जब उसने एकेडमी में सेलेक्ट हुआ, अ, उसको अशोक ध्यानचंद सर लेके गए, वहाँ से उसकी जर्नी चेंज हुई और वहाँ से पापा ने भी इस, इस इसको एक अलग तरीके से देखना चालू किया। तो बिल्कुल वहाँ से फिर उसने अपनी उस, उसकी मेहनत रंग लाई, उसने जो बारीकियाँ सीखी वहाँ पे वो रंग लाई और आज सभी के सामने।